नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका S P N nine news में। देखिए दर्शकों, सबसे बड़ी बात यह है कि अपर्णा यादव ने जब से BJP पार्टी संभाली है तब से लगातार देखा जा रहा है कि अपर्णा यादव को एक भी बड़ी जिम्मेदारी नहीं मिली है। और तो और आपको बता दें कि अपर्णा यादव को जो है स्टार प्रचारक की सूचियों में भी शामिल नहीं किया जाता है। आखिर अपर्णा यादव के साथ BJP पार्टी पक्षपात क्यों कर रही है? क्या अपर्णा यादव के साथ BJP पार्टी समाजवादी पार्टी का बदला ले रही है? इस तरह के तमाम कयास लगाए जा रहे हैं। ये कहा जा रहा है कि अपर्णा यादव समाजवादी पार्टी का सबसे बड़ा चेहरा है, इसके बावजूद भी जो है BJP पार्टी उनको आगे क्यों नहीं रख रही है? मैनपुरी से आपने टिकट नहीं दिया, खतौली से आपने टिकट नहीं दिया और टिकट ना देने के बाद आपने स्टार प्रचारक की सूची में शामिल नहीं किया। फिर ये कहा गया था कि जो मेयर चुनाव होगी, यानी कि जो निकाय चुनाव होंगे उसके बाद जो मेयर चुना जाएगा उसमें आगे रखा जाएगा। एक तरफ चुनाव टल भी गए हैं, दूसरी तरफ BJP की जो सूची है उस सूची में अपर्णा का नाम ही नहीं है। तो अब क्या होगा अपर्णा का? अपर्णा यादव लगातार जो सपने देख रही थी, अपर्णा यादव ने यह कहा था कि पार्टी जो बड़ी जिम्मेदारी देगी उसको वो जो है निभाएंगी, लेकिन पार्टी जिम्मेदारी देने को तैयार ही नहीं है। दूसरी बात यह है कि लगातार देखा गया है कि जो पार्टी से बगावत करके BJP पार्टी में शामिल होता है उसको बड़े पद दे दिए जाते हैं। देखिए आपको बताएं, ज्योतिरादित्य सिंधिया बड़ा पद मिला, देखिए उड्डयन मंत्री बन गए। और भी तमाम ऐसे नेता हैं जो BJP पार्टी में शामिल हुए, उनको बड़ा पद दे दिया गया, लेकिन अपर्णा यादव को क्यों बड़ा पद नहीं मिल रहा है? तमाम राजनीतिक विश्लेषक ये कह रहे हैं, तमाम पत्रकार ये कह रहे हैं कि अपर्णा यादव को BJP पार्टी सिर्फ महिला संगठन के तौर पर आगे रखेगी। लेकिन जो पक्षपात की खबरें सामने आ रही हैं, दर्शकों आप बताइए, क्या सच में अपर्णा यादव बहुत दुखित हैं? क्या अपर्णा यादव को BJP पार्टी आगे नहीं रखना चाहती? इसका सबसे बड़ा कारण क्या समाजवादी पार्टी का बदला है? और दूसरी बात यह है कि चाचा शिवपाल को जो बड़ी जिम्मेदारी मिली है, डिंपल यादव को जो बड़ी जिम्मेदारी मिली है, क्या वो बखूबी निभाएंगी? क्या अपर्णा की वापसी होगी? ये सबसे बड़ा सवाल। दूसरा सवाल ये है कि अपर्णा यादव भी एक BJP की ऐसी नेता है जिन्होंने डिंपल यादव को जो है जन्मदिन की शुभकामनाएं प्रेषित की थी। एक तो ये कहा जाता है कि देवरानी जेठानी इसलिए जो है शुभकामनाएं दी। दूसरी बात यह भी कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं ये इशारा है पास आने का, क्योंकि पहले डिंपल और अपर्णा में बहुत सारी लड़ाइयां देखने को मिली। लेकिन दर्शकों आप बताइए कि अपर्णा यादव का क्या होगा? अपर्णा यादव का राजनीतिक कैरियर किस पार्टी में सुरक्षित है और अपर्णा यादव का भविष्य क्या है? क्या दिल्ली की आ, आ, बाद यहां पर जो है लखनऊ की मेयर के लिए अपर्णा यादव को BJP पार्टी आगे रख सकती है? क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि कहा जा रहा था कि अपर्णा दिल्ली भी आ सकती है, लेकिन दिल्ली भी नहीं आई। तो क्या दोस्तों यहां पर अगर अपर्णा समाजवादी पार्टी में वापसी करती हैं तो क्या अपर्णा यादव का राजनीतिक करियर सुरक्षित हो जाएगा? कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं। आज के लिए सिर्फ इतना ही। देखते रहिए S P N nine news.